आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
तो आज जो मैं क्वेश्चन पूछा गया वो JEE Mains का क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन में कहा गया है कि the boiling point of water is 373 kelvin, then boiling point of H2S is. तो हमें बताना है कि क्या इसका Boiling point 373 केल्विन से ज़्यादा होगा, कम होगा, बराबर होगा या फिर 370 से 300 केल्विन के बीच में होगा, ठीक है। तो हम देखते हैं कि ये होता क्या है वाटर में, ऐसा क्या चीज़ होता है जो इसका क्या और क्या रीज़न होता है, ठीक है। तो हमें पता है देखिए कि वाटर क्या करता है। वाटर जो है आपका, वाटर का Boiling point यहाँ पे कितना दिया गया है, H2O का, H2O का जो आपका है Boiling point कितना दिया गया है, आपका दिया गया है 373 केल्विन। और हमें एक चीज़ पता है कि वाटर जो है क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है। वाटर जो है वो क्या करता है, एच ओ एच है ना, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है। ये ऐसे ऐसे करके देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा, ये यहाँ से है, ये यहाँ से है, और यहाँ से ये क्या करेगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो ये अपना अगेन ऐसे इस टाइप से ही अपना ये फर्दर हाइड्रोजन बॉन्डिंग करते ही जाएगा, करते ही जाएगा, करते ही जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे हाइड्रोजन बॉन्ड कर दिया। अब देखते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्ड होता क्या है। ये जो हमारा जो लिखा है ये हाइड्रोजन बॉन्ड आखिर में क्या होता है और क्यों होता है, ठीक है, क्या होता है और क्यों होता है। तो चलिए हम थोड़ा इसकी ओर नजर डालते हैं। हमारा हेडिंग क्या होगा अब, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, है ना। हाइड्रोजन बॉन्डिंग को थोड़ा हम अब गौर से समझते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होती है। तो अपना क्या होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये आपका क्या होता है, ये आपका पहला पॉइंट तो इसका होता है कि ये आपका होता है पार्शियल, ये क्या होता है आपका partial, partial inter, partial inter molecular, partial inter molecular, ठीक है, पार्शियल इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्डिंग, ठीक है, bonding, partial molecular intermolecular bonding interaction, interaction, ठीक है। तो ये हम पूरा लाइन ही लिखेंगे, इसका एक डेफिनेशन जो आता है छोटा सा, हम वो पूरा लिख लेते हैं कि partial intermolecular bonding interaction between, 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 between किसके, किसके किसके बीच में होती है, lone pair, lone pair on electron rich, ठीक है, lone pair on electron rich donor, donor होना चाहिए वो, ठीक है, lone pair on electron rich donor atom, ठीक। यहाँ से हम इसको ये नीचे करते हैं, donor atom, donor atom, donor atom, उसके बाद टू किसका होगा, किसके साथ इसका इंटरेक्शन होगा, देखिए partial intermolecular bonding interaction between lone pair on electron rich donor atom to, to anti bonding, to anti bonding molecular orbital, of hydrogen, of hydrogen, ठीक है, एंड हाइड्रोजन एंड क्या हो जाएगा, more, more electro, more electronegative जो है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पूरा लिखते रहते हैं, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव किसके साथ, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम और ग्रुप, एटम और ग्रुप। तो ये आती है अपनी हाइड्रोजन बॉन्डिंग की एक थो-, छोटी सी डेफिनेशन कि इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्डिंग इंटरेक्शन होती है between lone pair on electron rich donor atom to anti bonding molecular orbital of hydrogen and more electro, या तो हाइड्रोजन से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के साथ होना चाहिए, एटम या ग्रुप के साथ ये बॉन्ड कर सकती है, ठीक है। तो अब आते हैं कि कौन से कौन से एलिमेंट हाइड्रोजन बॉन्ड करते हैं, देख लेते हैं। आपका करता है कौन, फ्लोरीन करता है, ऑक्सीजन करता है और नाइट्रोजन। यही जो है आपका मोस्टली जो है आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता है, मोस्टली सो क्या, मोस्टली सो हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये हो गया आपका। नेक्स्ट आता है कि ऐसे कौन से कंडीशन है, ऐसा कौन सा कंडीशन है जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग को लिए मतलब सफिशिएंट होती है। तो हम आते हैं अब नेक्स्ट में इसके क्या है कंडीशन, कंडीशन की तरफ थोड़ा देख लेते हैं, कंडीशन देख लेते हैं। कंडीशन क्या होती है इसकी, कंडीशन जो होती है इसकी क्या होती है कि हाइड्रोजन जो है, पहला बात हमने क्या बोला था, हाइड्रोजन के साथ इंटरेक्ट होगा, तो पहला इनका कंडीशन क्या आता है कि हाइड्रोजन जो है वो किसके साथ इंटरेक्ट करे, हाइड्रोजन जो है वो अटैच्ड इंटरेक्ट करे किसके साथ, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ, हाईली इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है ना, हाईली इलेक्ट्रॉन नेगेटिव, किस, हाईली इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम या फिर ग्रुप के साथ वो इंटरेक्ट करे। जैसे कि अपने को पता है कौन से कौन से, फ्लोरीन तो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फिर ऑक्सीजन और फिर नाइट्रोजन, ठीक है। नेक्स्ट आपका है इसका एक, एक जो है रिक्वायरमेंट क्या चाहिए इसके लिए, इसके लिए चाहिए कि जो भी इसका इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है उसके पास लोन पेयर अवेलेबल होने चाहिए। तो मॉलिक्यूल से फिर जो एटम इसके साथ जो इंटरेक्ट करते हैं हाइड्रोजन के साथ, उसके साथ क्या होना चाहिए, molecule, molecule has a lone pair, ठीक है, lone pair of electron, lone pair of electron और on a small, on a small, small highly, ठीक है, स्मॉल हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। तो जिस जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा वो क्या होना चाहिए, स्मॉल भी होनी चाहिए और क्या होना चाहिए, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होना चाहिए, हाईली इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोनेगेटिव होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आ गई इसकी कंडीशन कि हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव क्या है एटम। तो इसका एग्जांपल में हम ले लेते हैं, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव में कौन सा कौन सा आ जाएगा आपका, यही आ जाएगा, कौन सा, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन। तो इसीलिए आप पता चला कि आपका ये तीन एलिमेंट जो है वही क्यों हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करते हैं। पहली रिक्वायरमेंट है कि इसके पास भर भर के आपका लोन पेयर होता है और दूसरा है कि ये स्मॉल भी होता है और इलेक्ट्रोनेगेटिव भी ज़्यादा होता है। तो ये कंडीशन भी हो गया अपना यहाँ से कंप्लीट, है ना। तो अब देखते हैं कि वाटर क्या सारे कंडीशन फुलफिल करता है। जी हाँ, वाटर के पास देखिए, वाटर के पास क्या है, ऑक्सीजन भी है, उसके पास लोन पेयर भी है। देखिए ये रहा लोन पेयर, ये रहा लोन पेयर, ये है लोन पेयर, और ये है लोन पेयर, ये है लोन पेयर, तो ये सारे कंडीशन वाटर फुलफिल करता है, इसीलिए जो है वाटर क्या करता है, वाटर जो है वो क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करता है। Water show hydrogen, water show hydrogen bonding, ठीक है। तो ये आता है अपना why water show hydrogen bonding का रीजन। अब आता है कि H2S क्या करेगा भैया, वो वाटर हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करेगा, तो अब देख लेते हैं उसको कि H2S क्या करेगा। तो अपना जो H2S मॉलिक्यूल है, H2S, तो आप देखो यहाँ पे क्या है, सल्फर तो हमारा हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो करता नहीं है, तो ये इतना तो फिक्स हो गया कि H2S जो है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या करेगा, शो नहीं करेगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है वो शो नहीं करेगा, ठीक है, नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग सिर्फ फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ही शो कर सकता है, लेकिन यहाँ पे सल्फर है तो वो नहीं करता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये शो नहीं करेगा। तो अब क्या करेगा ये फिर, तो अब क्या करेगा, तो अब देखते हैं क्या करता है ये। जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो नहीं करेगा तो क्या करेगा, तो ये आपका क्या करेगा, इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं पहले। तो देखिए सल्फर, फिर आ गया हाइड्रोजन और फिर आ गया हाइड्रोजन। तो अब देखते हैं हम गौर से, तो सल्फर एक हाइड्रोजन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, है ना, सल्फर जो है हाइड्रोजन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो सल्फर के ऊपर क्या आ जाएगा, पार्शियल नेगेटिव चार्ज एक्वायर कर लेगा, और हाइड्रोजन क्या कर लेगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज कर लेगा, तो इनका भी हाइड्रोजन पार्शियल पॉजिटिव कर लेगा। फिर अब क्या होगा, नेक्स्ट साल, नेक्स्ट आपका एक मॉलिक्यूल होगा ना, नेक्स्ट जो है आपका सल्फर H2S का मॉलिक्यूल होगा, वो क्या करेगा, यहाँ से देखिए सल्फर के ऊपर फिर उसमें भी क्या होगा आपका, सल्फर के ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज होगा और हाइड्रोजन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा। तो क्या होगा, देखिए सल्फर पे नेगेटिव है, हाइड्रोजन पे पॉजिटिव है, तो ये यहाँ से क्या कर लेगा, ये यहाँ से आपका डायपोल डायपोल इंटरेक्शन कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग ना करके क्या करेगा, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन कर लेगा। यहाँ से क्या कर लेगा ये, डायपोल डायपोल डायपोल, ठीक है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन करेगा। अब देखते हैं कि ये डायपोल डायपोल इंटरेक्शन एक्चुअली में होता क्या है, तो हम ये थोड़ा देख लेते हैं इधर। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, डी डी इंटरेक्शन, यानी कि डायपोल, ठीक है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन के बारे में एक डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। ये होता क्या है, ये आपका क्या होता है, ये आपका अट्रैक्टिव फोर्स होता है, अट्रैक्टिव फोर्स या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपके दो पार्शियल चार्जेस के बीच में आपका ये होता है, ठीक है, ये आपका अट्रैक्टिव होता है। तो attractive, attractive forces, attractive forces between, attractive forces between, between किसके साथ होता है, between the, between the positive, attractive forces between the positive, ठीक है, between the positive end, positive end of, end of one, क्या हो जाएगा, one polar, one polar and क्या आता है next, one polar and negative end of another molecule, है ना, नेगेटिव एंड, देखिए negative end, negative end of another क्या हो जाता है, अनदर another polar molecule. तो एक पोलर मॉलिक्यूल के पॉजिटिव एंड और दूसरा पोलर मॉलिक्यूल के नेगेटिव एंड, एक पोलर मॉलिक्यूल के पॉजिटिव एंड दूसरा पोलर मॉलिक्यूल के नेगेटिव एंड पे आपका अगर ये होता है तो ये क्या होता है, वो आपका डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा, ठीक है। अब देखिए, अब हमें पता करना है कि डायपोल डायपोल इंटरेक्शन तो यहाँ से पता चल गया। अब देखिए हमें पता है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की जो वो इस इंटरमोलिकुलर फोर्सेस जो अट्रैक्शन होती है वो ज़्यादा होती है आपका डायपोल डायपोल इंटरेक्शन से, है ना। हाइड्रोजन बॉन्डिंग का जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस उससे जो बन के मॉलिक्यूल जो करके वो जो फोर्सेस बनेगी वो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस क्या होती है आपका ज़्यादा होता है डायपोल डायपोल इंटरेक्शन से। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा कि आपका जो H2S molecule है जब डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा तो उसका Boiling point water से कम ही होगा। तो इतना तो फिक्स हो गया कि वाटर से कम होगा। तो वाटर, अब देखिए ऑप्शन में हमें क्या दिया गया है, ग्रेटर देन 373। तो ग्रेटर कहाँ से होगा, क्योंकि हमें तो पता चल गया कि H2S में क्या है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है, तो वो तो वीक इंटरेक्शन होती है जिसकी वजह से इसका Boiling point water से कम होगा। तो ये ऑप्शन वन कट गया। अब क्या है, लेस देन, ये देखते हैं इक्वल टू 373, ये भी नहीं होगा क्योंकि उससे कम होना चाहिए। अब आप फंसोगे यहाँ पे, या तो लेस देन 373 या फिर बीच में। तो देखो यहाँ पे क्या करेगा, आपको लगेगा 373, लेकिन ये गलत आंसर हो जाएगा इधर से बिटवीन में। तो क्यों होगा, क्योंकि देखिए आपको तो एग्जैक्ट पता नहीं है ना यहाँ पे कि हमारा कि हाँ 300 केल्विन से 373 केल्विन ही होगा। इतने इन्फॉर्मेशन के बाद हमें ये पता चली है कि 373 से कम होगा, लेकिन कितना कम होगा वो तो पता नहीं है, तो कितना का अमाउंट तो पता नहीं है, तो इसकी वजह से ऑप्शन नंबर फोर गलत हो जाएगा और आपका 373 जो है लेस देन वो यहाँ से सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर है आपका option number two less than 373 kelvin. तो ये क्वेश्चन होता है यहीं पे सॉल्व। उम्मीद है पसंद आई होगी। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।